नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sky Educare के यूट्यूब चैनल पर और मेरा नाम है sk katariya. तो दोस्तों, आप सभी को मालूम होगा अपनी Sanskrit की शिक्षण विधियों पर एक वीडियो सीरीज चल रही है और उस वीडियो सीरीज में कुछ टॉपिक बचे हैं अपने शिक्षण विधियों के सिलेबस से। इस वीडियो के बाद में केवल एक टॉपिक ही आपका बचा है, बाकी पूरा सिलेबस हमने शिक्षण विधियों का क्लियर कर लिया है। तो आज का जो अपना वीडियो है इसका टॉपिक है Sanskrit पाठ्यपुस्तकानि, यानी शिक्षण विधियों में एक टॉपिक का नाम है Sanskrit पाठ्यपुस्तकानि। तो उसको इस वीडियो में हम कंप्लीट पढ़ेंगे और इसके बाद में एक टॉपिक बचेगा आपका Sanskrit शिक्षण से मूल्यांकन संबंधी प्रश्नाः, ये बोल करके एक टॉपिक दिया हुआ है इकाई सिक्स में, ठीक है। यानी आपका जो सिलेबस है उसके अंदर जो पार्ट बने हुए हैं उसमें सिक्स इकाई यानी कि छठवां भाग जो है सिलेबस का या छठवां बिंदु आप मान सकते हैं, उसमें दिया हुआ है Sanskrit शिक्षण से मूल्यांकन संबंधी प्रश्नाः। तो इस पर एक वीडियो और बनेगा, उसी के साथ अपना Sanskrit की शिक्षण विधियों का सिलेबस जो है ये पूरा हो जाएगा। तो आपकी स्टार्ट हो जाएगी टेस्ट सीरीज शिक्षण विधियों की Sanskrit की, और साथ में हिंदी की शिक्षण विधियों के लिए वीडियो सीरीज शुरू कर देंगे, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए आपको इंतज़ार करते हुए। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर हिंदी की शिक्षण विधियाँ आप कब शुरू करोगे, तो बस जल्दी ही शुरू कर देंगे। जैसे ही एक दो टॉपिक पूरे हो जाते हैं इसके बाद में हिंदी की शिक्षण विधियाँ चलती रहेगी और साथ में अपनी Sanskrit की शिक्षण विधियों की टेस्ट सीरीज चलती रहेगी। बीच में दो तीन दिन का गैप हो गया, वीडियो नहीं डाल पाया, उसके लिए मैं आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ। तो अब इस वीडियो को कहते हैं बिना समय गवाए। तो प्यारे साथियों, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन बेल जरूर हिट कर दीजिएगा ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो प्यारे साथियों, आज का अपना टॉपिक है Sanskrit पाठ्य पुस्तकानि, यानी कि Sanskrit की जो पाठ्य पुस्तक है वो कैसी होनी चाहिए, उसकी विषय वस्तु किस प्रकार की होनी चाहिए, पाठ्य पुस्तक में कौन-कौन से गुण होने चाहिए, क्या पाठ्य पुस्तक की उपयोगिता होनी चाहिए, पाठ्य पुस्तक क्यों जरूरी है, कौन-कौन से गुण हैं, निर्माण में कौन-कौन सी सावधानियां रखी जानी चाहिए और एग्जाम में किस तरह की क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इन सभी बातों पर आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आपको अपने Telegram Channel पर मिल जाएगी। Telegram Channel का नाम है Sky Educare. एक छोटा सा ऐप होता है टेलीग्राम का, वो इंस्टॉल करना है। उसके बाद में वहाँ पर इंस्टॉल करने के बाद में Sky Educare लिखना है तो आपको पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी। इस वीडियो की भी मिल जाएगी और बाकी के जितने भी अभी तक जो इक्कीस भाग अपलोड किए गए हैं उन सभी की पीडीएफ वहाँ पर ऑलरेडी अपलोड कर दी गई है, तो वो सभी मिल जाएगी ताकि आपको नोट्स को लिखने का झंझट नहीं रहे आपके, आप डायरेक्ट इसको प्रिंट करवा करके भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए अब हम पढ़ना प्रारंभ करते हैं पाठ्य पुस्तक किस तरह की होनी चाहिए Sanskrit की। तो सबसे पहले तो ये जानने की कोशिश करते हैं कि पाठ्य पुस्तक कहते किसे हैं। एक तो होती है पुस्तक और एक होती है पाठ्य पुस्तक।
तो अपने टॉपिक का नाम क्या है? पाठ्य पुस्तकानि या पाठ्य पुस्तक। तो प्यारे साथियों, पाठ्य पुस्तक से क्या अभिप्राय है, किसको पाठ्य पुस्तक कहते हैं, उसको समझने का प्रयत्न करते हैं। पाठ्य पुस्तक से अभिप्राय उस पुस्तक से है जो शैक्षणिक संस्थान द्वारा किसी कक्षा के लिए या किसी विशेष कोर्स के लिए पढ़ाई हेतु निर्धारित की गई ऐसी पुस्तक जिसमें पाठ्यक्रम के अनुसार विषयों तथा जानकारी को प्रिंट किया गया हो या छापा गया हो, पाठ्य पुस्तक कहलाती है। यानी ऐसी पुस्तकें जो किसी शैक्षणिक संस्थानों के द्वारा या परीक्षा समितियों के द्वारा या किसी विशेष कोर्स के लिए निर्धारित की गई हैं, जैसे कि कक्षा पाँच, कक्षा छः, कक्षा सात या कक्षा एक, कक्षा दो, कक्षा तीन, जो भी कक्षाएँ हैं उसमें बच्चों की आयु और उनके मानसिक स्तर के आधार पर और किसी उद्देश्य तक पहुंचने के लिए उसमें कुछ सामग्री को लिखा जाता है जो व्यवस्थित होती है। बच्चे की मानसिक और शारीरिक आयु के अनुसार उसमें विषय वस्तु को प्रिंट किया जाता है और हर स्टैंडर्ड के लिए, हर कक्षा के लिए अलग-अलग विषय वस्तु उसमें प्रिंट की हुई होती है, तो उसे पाठ्य पुस्तक कहते हैं। और इन पुस्तकों के आधार पर परीक्षा करवाई जाती है और उसमें उत्तीर्ण होने के बाद ही विद्यार्थी को अगली कक्षा में भेजा जाता है। तो बच्चे को अगली कक्षा में भेजने का आधार क्या है? पाठ्य पुस्तक ही है, क्योंकि पाठ्य पुस्तक के आधार पर एक परीक्षा करवाई जाती है और परीक्षा में उसको नंबर दिए जाते हैं और वो नंबर तय करते हैं कि बच्चे को हम अगली कक्षा में भेजें या नहीं भेजें, भेजने के बच्चा लायक हो गया है या नहीं हुआ है। तो इन सब का निर्धारण हम किसके आधार पर करते हैं? पाठ्य पुस्तक के आधार पर ही करते हैं। ठीक है, पाठ्य पुस्तक का निर्धारण परीक्षा समिति द्वारा जांच कर ही किया जाता है। परीक्षा समिति के द्वारा पाठ्य पुस्तक जो प्रिंट करवानी होती है, पहले उसकी जांच की जाती है, उसके बाद में ही उसको निर्धारित किया जाता है कि कौन सी सामग्री को प्रिंट करना है, बच्चों को भेज देना है, कौन सी नहीं देना, तथा अधिकृत प्रकाशकों को ही इन पुस्तकों के प्रकाशन का कार्यभार सौंपा जाता है। तो हमारी जो पाठ्य पुस्तकें हैं इसके लिए कुछ अधिकृत प्रकाशक होते हैं जो पाठ्य पुस्तकों का प्रकाशन करते हैं, उन्हीं से इन पुस्तकों का प्रकाशन करवाया जाता है। विद्यार्थी अन्य पुस्तकों से मदद तो ले सकते हैं, परंतु उन्हें पाठ्य पुस्तक में दिए गए पाठ्यक्रम के अनुसार ही पढ़ाई करनी होती है। कई बार हम क्या करते हैं, ध्यान से समझिएगा, पाठ्य पुस्तक से हम पढ़ाई करते हैं और अगर हमें समझ में नहीं आता है तो हम अन्य पुस्तक की मदद ले सकते हैं, या फिर हमें अलग से कोई बात सीखनी है या समझनी है तो हम दूसरी पुस्तकें भी पढ़ सकते हैं। हम मनोरंजन के लिए कहानी पढ़ सकते हैं किसी दूसरी बुक से, या हम अन्य कोई भी पुस्तक पढ़ सकते हैं, लेकिन वो पाठ्य पुस्तक नहीं है। इसलिए परीक्षा में जो सामग्री आएगी वो आपकी पाठ्य पुस्तक से ही आएगी। तो आप पढ़ सकते हैं, अपने ज्ञान को बढ़ा सकते हैं अन्य पुस्तकें पढ़ करके भी, लेकिन पाठ्य पुस्तक में दिए गए पाठ्यक्रम के आधार पर ही आपको पढ़ाई करके उत्तीर्ण होना होता है। तो मूल रूप से पाठ्य पुस्तक होती क्या है, ये आपके दिमाग में एक इमेज बन गई होगी कि हाँ, इसे पाठ्य पुस्तक कहते हैं। पाठ्य पुस्तक शब्द जो है इसका पर्यायवाची होता है अध्ययन पुस्तक, यानी जो अध्ययन करने की पुस्तक है उसी को पाठ्य पुस्तक कहा जाता है। अंग्रेजी में पाठ्य पुस्तक को कहते हैं टेक्स्ट बुक, ठीक है। अंग्रेजी में जो टेक्स्ट बुक है वही हिंदी में पाठ्य पुस्तक है। पाठ्य पुस्तक जो है वो सुलभ शिक्षण साधन है, यानी सबसे ज़्यादा सुलभ शिक्षण की यदि बात करें कि कौन सा ऐसा सुलभ शिक्षण साधन है तो वो पाठ्य पुस्तक ही है, जो आसानी से हमें मिल जाता है, बहुत कम पैसे में मिल जाता है और बहुत ही सटीक जानकारी उसमें लिखी हुई हमें मिल जाती है। हमारी संपूर्ण शिक्षण व्यवस्था पाठ्य पुस्तक पर ही आधारित है और यही कारण है सबसे सुलभ साधन होने के कारण हमारी जो शिक्षण व्यवस्था है आज के समय की वो पाठ्य पुस्तक पर ही आधारित है। हालांकि अभी धीरे-धीरे डिजिटल प्रयोग होने लगे हैं और पाठ्य पुस्तकों का भी डिजिटलीकरण होना शुरू हो गया है और इसका उदाहरण आप अभी देख सकते हैं, वीडियो में आप पढ़ रहे हैं तो टेक्स्ट बुक की आपको ज़रूरत नहीं पड़ रही है, आप इलेक्ट्रॉनिक टेक्स्ट बुक भी देख करके पढ़ सकते हैं। अभी आप वीडियो में पढ़ रहे हैं तो आने वाले समय में हो सकता है कि इनका थोड़ा सा क्रेज जो है वो कम हो, ऐसा देखने को मिल सकता है। तो कहने का तात्पर्य ये है, अपने सिलेबस में पाठ्य पुस्तक टॉपिक को जोड़ा गया है तो हमें ध्यानपूर्वक ही इसे पढ़ना है। तो हम इसको क्यों पढ़ रहे हैं टॉपिक को, क्योंकि हम अध्यापक बनने जा रहे हैं और बच्चों को हम पुस्तकें पढ़ाएंगे तो हो सकता है हमें भी पाठ्य पुस्तक निर्माण में कुछ सहयोग देने को मिले, या किस उद्देश्य से पाठ्य पुस्तक को पढ़ाया जा रहा है वो हम पहले समझ पाएँ तो बच्चों को अच्छे से हम ज्ञान की प्राप्ति करवा सकें। इसके लिए हमें इन सभी चीज़ों को समझना है। और हम संस्कृत की यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं तो हमें ये ज़रूर समझना चाहिए कि संस्कृत की पाठ्य पुस्तकें किस प्रकार की होनी चाहिए। इसीलिए हमें ये टॉपिक दिया गया है और इसे पढ़ाया जा रहा है। अब देखिएगा कि पाठ्य पुस्तक का महत्व क्या है। पाठ्य पुस्तक कक्षा, विद्यार्थी एवं शिक्षक सभी के लिए उपयोगी है तथा एक मार्गदर्शक का कार्य करती है। यानी कि पाठ्य पुस्तक जो है वो पूरी कक्षा के लिए उपयोगी है, केवल एक विद्यार्थी के लिए भी उपयोगी है और एक शिक्षक की दृष्टि से भी उपयोगी है, क्योंकि उन सभी के मार्गदर्शक का काम करती है। कौन करती है? पाठ्य पुस्तक। अब ये मार्गदर्शक का कार्य किस तरह से करती है देखिएगा। कक्षा में क्या पढ़ाना है इसका निर्धारण किसमें होता है? पाठ्य पुस्तक में। विद्यार्थी को क्या पढ़ना है इसका निर्धारण पाठ्य पुस्तक में है, और शिक्षक को क्या पढ़ाना है ये भी पाठ्यपुस्तक में दिया हुआ होता है। तो अध्यापक को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। कल क्या पढ़ाना है, परसों क्या पढ़ाना है, उसके अगले दिन क्या पढ़ाना है, ये सभी क्रम वाइज क्रम पाठ्यपुस्तक में दिया हुआ होता है। इसलिए ये एक मार्गदर्शक का कार्य कर रही है यहाँ पर।
पाठ्यपुस्तक मनोरंजन, आत्मविश्वास, भाषा पर अधिकार तथा स्वाध्याय, ये सभी चीज़ें पाठ्यपुस्तक के द्वारा ही संभव हो पाती है। यानी अगर कोई मनोरंजन वाली रुचिपूर्ण तरीके से कोई विषय वस्तु पाठ्यपुस्तक में लिखी गई है तो पाठ्यपुस्तक मनोरंजन भी करवाती है, आत्मविश्वास पैदा करती है, भाषा पर अधिकार प्रदान करती है तथा स्वाध्याय के लिए प्रेरित करती है। क्योंकि पाठ्यपुस्तक अपने पास है तो हम खुद भी पढ़ सकते हैं, स्वाध्याय कर सकते हैं। स्वाध्याय मीन्स सेल्फ स्टडी। तो पाठ्यपुस्तक अगर आपके पास है तभी आप कर पाएंगे, अन्यथा आप नहीं कर पाएंगे। तो ये भी एक पाठ्यपुस्तक का महत्व है। पाठ्यपुस्तक प्राप्त ज्ञान के स्थायीकरण के लिए अत्यंत आवश्यक है। जो भी हमने ज्ञान प्राप्त किया है उसके स्थायीकरण के लिए पाठ्यपुस्तक आवश्यक है। कभी भी हमें थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन होता है, भूल होती है, तो हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले पुस्तक को उठाते हैं और उसमें से उस चीज़ को आइडेंटिफाई करते हैं कि हमने जो पढ़ा है वो सही पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, पाठ्यपुस्तक में क्या लिखा हुआ था। जो कन्फ्यूजन होता है वो दूर हो जाता है। तो इस तरह से अपने ज्ञान को स्थायित्व प्रदान करती है पाठ्यपुस्तक। पाठ्यपुस्तक द्वारा गृह कार्य की समुचित व्यवस्था होती है। विद्यार्थी को हम गृह कार्य जब देते हैं तो विद्यार्थी घर पे जाकर गृह कार्य यानी कि होमवर्क जब करता है तो वह पाठ्यपुस्तक की मदद लेता है। बिना पाठ्यपुस्तक की मदद के वह मौखिक सुनकर के याद रख के तो वो कर नहीं पाएगा पूरा। इसलिए समुचित व्यवस्था यानी गृह कार्य की सारी की सारी व्यवस्था पाठ्यपुस्तक में होती है। प्रत्येक पाठ के पीछे अभ्यास प्रश्न होते हैं और वो अभ्यास प्रश्न के द्वारा पाठ्यपुस्तक की मदद से वह अभ्यास कर लेता है। पाठ्यपुस्तक में पाठ को पढ़ाने में सहायता मिलती है या पाठ को पढ़ने में सहायता मिलती है। पाठ्यपुस्तक से क्या होता है, पाठ जब हम पढ़ते हैं तो हमें सहायता मिलेगी। अध्यापक यदि बिना पाठ्यपुस्तक के पाठ पढ़ा दे और हम उसको दोबारा पढ़ना चाहें तो कैसे पढ़ेंगे? तो पाठ्यपुस्तक होगी तभी आप पढ़ पाएंगे। पाठ्यपुस्तक से सूचनाओं का एक ही स्थान में संग्रह होता है। यानी पाठ्यपुस्तक जो है वो एक छोटी सी बुक होती है, सौ दो सौ पेज की, पाँच सौ पेज की ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि जो प्राथमिक लेवल और उच्च कक्षाएं हैं बारहवीं तक की कक्षाओं में ज़्यादा मोटी पाठ्य पुस्तकें नहीं होती हैं। तो छोटी सी बुक में बहुत सारी सूचनाओं का संग्रहण होता है, तो विद्यार्थी को भटकना नहीं पड़ता, एक ही जगह है सारी सूचनाएं मिल जाती हैं पाठ्यपुस्तक के रूप में। पाठ्यपुस्तक का ज्ञान प्राप्त, पाठ्यपुस्तक जो है ज्ञान प्राप्ति का सशक्त साधन है, ऐसा बताया गया है। तो कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि पाठ्यपुस्तक का महत्व क्या है, ये सारी बातें यहाँ पर लिखी गई हैं कि शिक्षक, शिक्षार्थी और पूरी कक्षा के लिए मार्गदर्शक का कार्य करती है। अभ्यास के लिए, आत्मविश्वास के लिए, मनोरंजन के लिए पाठ्यपुस्तक ज़रूरी है। ज्ञान के स्थायीकरण के लिए पाठ्यपुस्तक ज़रूरी है। गृह कार्य के लिए पाठ्यपुस्तक ज़रूरी है। पाठ को पढ़ने में सहायता मिलती है पाठ्यपुस्तक से। सूचनाओं का एक ही जगह पर हमें संग्रह मिल जाता है और ज्ञान प्राप्ति का सशक्त साधन इन सभी बातों के कारण से हो ही गया है। तो इस तरह से ये हुआ पाठ्यपुस्तक का महत्व।
तो पाठ्य पुस्तक के गुण देख लीजिएगा, क्या-क्या गुण होते हैं। बिना पाठ्य पुस्तक के पुनरावर्ती यानी कि रिवीजन नहीं हो सकता, तो रिवीजन करने में सहायक है। एक तो ये गुण है पाठ्य पुस्तक में, क्योंकि कक्षा में पढ़ाई गई बातों का रिवीजन हम तभी कर पाएंगे जब हमारे पास पाठ्य पुस्तक होगी। पाठ्य पुस्तक के द्वारा विद्यार्थी अपनी रुचि के अनुसार मानसिक विकास करता है, यानी बच्चे की जो रुचि है उसके हिसाब से वह मानसिक विकास कर सकता है। अलग-अलग स्तरों पर अलग-अलग पाठ्य पुस्तकें भी हो जाती हैं आगे की कक्षाओं में जाकर के, जैसे कोई विद्यार्थी मैथ का है, कोई इंग्लिश का है, कोई हिंदी का है, ठीक है, कोई साइंस का है, तो इस तरह से वो अलग-अलग पाठ्य पुस्तकें होती हैं और जिस बच्चे को जिस विषय में रुचि होती है उस हिसाब से वह पाठ्य पुस्तक का चुनाव करके आगे पढ़ सकता है। हालांकि दसवीं कक्षा तक सभी के लिए समान पाठ्य पुस्तकें होती हैं। विद्यार्थियों को कम मूल्य पर सभी आवश्यक एवं महत्वपूर्ण तथ्य एवं सूचनाएं एक ही पुस्तक में मिल जाती है, क्योंकि मूल्य कम होता है पाठ्य पुस्तक का और सूचनाएं पाठ्य पुस्तक में बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं, जो भी हमारी परीक्षा के लिए निर्धारित की गई पाठ्य पुस्तकें होती हैं उनमें। सभी शिक्षक मौखिक शिक्षण में निपुण नहीं होते, तो उसकी सहायता के लिए पाठ्य पुस्तक की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि कुछ शिक्षक होते हैं जो बिना पाठ्य पुस्तक की मदद के भी पढ़ा सकते हैं, क्योंकि उनका अभ्यास हो जाता है काफ़ी दिनों तक पढ़ाने के बाद में, लेकिन सभी शिक्षक ऐसा नहीं कर सकते। तो इसके लिए पाठ्य पुस्तक एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। सामान्य बुद्धि के शिक्षक के लिए पाठ्य पुस्तक की सहायता लेना बहुत ही आवश्यक है। मौन पठन का अभ्यास भी पाठ्य पुस्तकों के द्वारा ही होता है। मौन पठन यानी कि बिना बोले चुपचाप बैठ करके पढ़ना, ये कैसे संभव हो पाता है? जब हमारे सामने पुस्तक होगी तभी हो पाएगा। तो यहाँ पर भी पाठ्य पुस्तक का अहम किरदार है। तो प्यारे साथियों, कोई भी चीज़ अपने आप में परिपूर्ण नहीं होती, कोई न कोई दोष उसमें रह जाता है। तो इसी प्रकार से पाठ्य पुस्तक में भी कुछ दोष हैं। परीक्षा में यदि पूछ लिया जाए कि पाठ्य पुस्तक में कौन-कौन से दोष होते हैं, तो आपको ये सभी बिंदु ध्यान में रखने चाहिए। कोई भी बिंदु इसमें से उठा के दे दिया कि ये पाठ्य पुस्तक का गुण है या दोष है, तो आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो देखिएगा, जो भी दोष हैं उन पर चर्चा कर लेते हैं। पाठ्य पुस्तकें पढ़कर विद्यार्थी अपना निर्णय निर्धारित करने में असमर्थ रहते हैं, यानी कि पाठ्य पुस्तक पढ़ करके निश्चित रूप से ज्ञानार्जन तो कर सकते हैं, यानी कि ज्ञान तो प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन उसका उपयोग कैसे करना है ये निर्णय आपको स्वयं को लेना है। पाठ्य पुस्तकें उसका निर्धारित या उसका निर्धारण नहीं करेंगी। तो ये कॉमन सेंस की बात है। विद्यार्थी को अपने निर्णय लेने के लिए पाठ्य पुस्तकें योग्य बना देती हैं, लेकिन निर्णय का निर्धारण आपको ही करना है। जिस प्रकार से आप दसवीं कक्षा के बाद में ग्यारहवीं कक्षा में जाते हैं तो आपको कौन से सब्जेक्ट लेने हैं। अब पाठ्य पुस्तकें तो आपको ये नहीं कहती कि नहीं साइंस वाली को ले ले या संस्कृत वाली को लें या हिंदी वाली को लें, आपको खुद को निर्णय लेना है कि कौन सी पाठ्य पुस्तक आपको पढ़नी है। तो ये एक एग्जाम्पल है। तो पाठ्य पुस्तकें ये क्या करती हैं कि मार्गदर्शन कर सकती हैं, ज्ञानार्जन करवा सकती हैं, लेकिन आपको खुद को निर्णय लेना है। तो ये एक छोटा सा दोष है। सभी लेखकों को पाठ्यपुस्तक में विषय पाठ्यक्रम के अनुसार निर्धारित करना पड़ता है। जो भी लेखक होते हैं, जो हमारे पाठ्य पुस्तकों का निर्माण करते हैं, उनको विषय का निर्धारण हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग करना होता है। और इससे एक नुकसान जो होता है छोटा सा, वो ये होता है, हालांकि छोटा नुकसान नहीं है, ये बड़ा नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि बहुत सारी प्रतिभाएं हैं, बहुत सारे बच्चे टैलेंटेड हैं और उन सभी के अनुसार हम पाठ्य पुस्तकें निर्माण नहीं कर पाते हैं, निश्चित रूप से नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उसी कक्षा से साइंटिस्ट भी बनता है, उसी कक्षा से एक टीचर भी बनता है, उसी कक्षा से एक पॉलिटिशियन भी बनता है। तो बहुत सारी प्रतिभाएं एक ही कक्षा में होती हैं, लेकिन हम सभी को एक ही पाठ्य पुस्तक पढ़ाते हैं। तो रुचि के अनुसार यदि बच्चे का जो मनोवैज्ञानिक विकास है उसको ध्यान में रख करके, बच्चे की रुचि को ध्यान में रख करके यदि पाठ्य पुस्तक बनाई जाए तो हो सकता है कि जो बच्चा जिस क्षेत्र में जाना चाहता है वो उसमें सही जगह पहुंच जाए। तो यहाँ पर क्या है, रुचि की उपेक्षा हो जाती है। कौन से बच्चे की रुचि किस में है, कौन सा बच्चा किस फील्ड में जाना चाहता है, इसका निर्धारण सभी पाठ्यपुस्तकें नहीं कर सकती। जैसे कक्षा दस तक हमें समान ही पाठ्यपुस्तकें पढ़नी होती हैं, चाहे बच्चा किसी भी फील्ड में जाना चाहे। तो यहाँ पर एक रुचि की उपेक्षा होती है, ये भी एक दोष है। <clears throat> आगे वाली चीजें देखिएगा। पाठ्य पुस्तकों के द्वारा विद्यार्थी जीवन की विभिन्न समस्याओं को जानने की क्षमता अपने अंदर उत्पन्न नहीं कर पाते। यानी पाठ्य केवल पाठ्य पुस्तक के द्वारा विद्यार्थी जो हैं वो जीवन की विभिन्न समस्याओं को जानने की क्षमता अपने अंदर उत्पन्न नहीं कर पाते। जैसे आपने कोई भी पाठ्य पुस्तकें पढ़ी हैं, लेकिन आपके सामने कोई समस्या आ गई तो सभी की समस्या एक पाठ्य पुस्तक में आपको मिल जाए ऐसा संभव नहीं है। यदि आपने अध्यापक की पढ़ाई की है और आपके कोई जुकाम बुखार हो गया, तो आप साइंस की अगर पढ़ाई किए होते तो आपको उसकी दवा का हो सकता है कि मालूम चल जाए, लेकिन आपको अगर आपने अध्यापक की पढ़ाई की है तो नहीं उसका मालूम चलेगा। तो कहने का मतलब है, ये मैंने एक आपको एग्जाम्पल दिया है। तो इस प्रकार की बहुत सारी समस्याएं हो सकती हैं, तो आप सभी समस्याओं का हल आप पाठ्य पुस्तक से नहीं कर सकते, इसके लिए आपको अलग-अलग लोगों की मदद लेनी ही पड़ेगी। आधुनिक पाठ्य पुस्तकें विद्यार्थियों के ज्ञान विस्तार के लिए न लिखी जाकर व्यापारिक दृष्टिकोण से लिखी जाती हैं। यह भी एक दोष है। बहुत सारी पाठ्य पुस्तकें हैं जो केवल व्यापारिक दृष्टिकोण से लिख दी जाती हैं, क्योंकि उन उसके लेखकों को पैसा कमाना होता है, प्रकाशकों को पैसा कमाना होता है, इसलिए वो चाहे जैसे ही पाठ्य पुस्तकें प्रिंट कर देते हैं, उसमें सस्ता कागज़ दे देते हैं, कागज़ की जो उचित क्वालिटी होती है वो नहीं डालते, जिससे पाठ्य पुस्तकें जल्दी फट जाती हैं, या उसमें जो अक्षर की लिखावट है वो साफ सुथरी नहीं दिखती, छपाई में कमी कर सकते हैं।
विद्यार्थियों की मानसिक आयु के अनुरूप नहीं होती हैं कि किस लेवल के बच्चे को किस तरह से हमें शिक्षित करना है, जो उद्देश्यपूर्ण शिक्षा देनी होती है उसके अनुरूप नहीं होती। तो ये जो एक तरीका है, ये पाठ्यपुस्तक को एक व्यापारिक बना देता है, यानी पैसा कमाने का साधन बना देता है पाठ्यपुस्तक को, ये एक दोष है। तो इस तरह से कुछ दोष भी हैं पाठ्यपुस्तक में। अब बात करते हैं कि पाठ्यपुस्तक के कक्षा में क्या उपयोग है या इसकी क्या उपयोगिता है। तो देखिएगा, पाठ्यपुस्तक अध्यापक और छात्र दोनों का समय बचाती है, क्योंकि उसमें विषय वस्तु लिखी हुई होती है तो ज़्यादा सोच विचार नहीं करना है, डायरेक्ट आना है, पुस्तक लेनी है, बच्चों का पूर्व ज्ञान जांचना है, उसके बाद में पढ़ाना शुरू कर देना है। पाठ्य पुस्तकों के माध्यम से छात्र घर पर भी अध्ययन कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास पुस्तक है, आप जहां चाहें वहां कर सकते हैं, केवल घर की ही कोई ज़रूरी नहीं है। और गृह कार्य करने में भी वो आपकी सहायता करेंगी, कौन? पाठ्य पुस्तकें। तो ये एक इसकी उपयोगिता है। अध्यापक गृह कार्य दे देगा और बच्चा पाठ्य पुस्तक की मदद से घर पे उसका अभ्यास करके आ जाएगा। पाठ्य पुस्तकों की सहायता से एक साथ बहुत से छात्रों को पढ़ाया जा सकता है, क्योंकि सभी के पास समान प्रिंटेड पाठ्य पुस्तकें होती हैं, तो सभी बच्चे उन पुस्तकों को निकाल के सामने रख लेंगे और अध्यापक लाइन बाय लाइन उसको पढ़ा सकता है और बच्चे उसमें से देख करके तुरंत समझ सकते हैं। पाठ्यपुस्तक पढ़ाते समय सामने ज़रूरी इसलिए है क्योंकि अध्यापक जो बोलता है मौखिक हमें सुनने में कुछ त्रुटि हो सकती है, लेकिन यदि हमारे सामने पाठ्यपुस्तक भी है तो हम साथ साथ में उसमें मैच करते जा रहे हैं, तो हमें उसका अच्छे से ज्ञान हो जाता है। पाठ्यपुस्तकें अध्यापक को कक्षा में आने से पूर्व पाठ की तैयारी करने का अवसर देती हैं, ये बात आप समझ ही गए होंगे। प्रत्येक अध्यापक मौखिक शिक्षण में निपुण नहीं होता। सामान्य बुद्धि के अध्यापक के लिए पाठ्यपुस्तक का सहयोग आवश्यक होता है, क्योंकि सभी कार्य मौखिक नहीं किए जा सकते। तो पाठ्यपुस्तक में विषय वस्तु प्रिंटेड होती है, इसलिए कोई भी जो सामान्य बुद्धि का अध्यापक भी है वो उसकी मदद से पढ़ा सकता है। मौन अध्यापन सॉरी मौन अध्ययन का अभ्यास पाठ्यपुस्तक के द्वारा ही कराया जा सकता है। अगर आप मौन रह करके चुपचाप पढ़ना चाहें तो आप पाठ्यपुस्तक के बिना नहीं पढ़ सकते, क्योंकि रिवीजन के लिए आपको पाठ्यपुस्तक की आवश्यकता पड़ती है। और मौन अध्ययन जो है ये सबसे उत्तम तरीका है यदि आपको किसी भी विषय वस्तु को गहराई से जानना है तो, नहीं तो आप जोर जोर से पढ़ करके उसको रट सकते हैं, मौन अध्ययन नहीं कर सकते। तो यहाँ भी पाठ्यपुस्तक की अहम भूमिका होती है। तो प्यारे साथियों, अब बात करते हैं पाठ्यपुस्तक के चयन के लिए कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए। कई बार पाठ्यपुस्तक का निर्माण जो करते हैं उस समय यदि असावधानी रह गई तो बच्चे के जीवन के साथ खिलवाड़ हो सकता है, उसे अधूरा ज्ञान मिलेगा तो वह जीवन में आगे नहीं बढ़ पाएगा। इसलिए पाठ्यपुस्तक के चयन के लिए कुछ सावधानियां रखनी चाहिए, जैसे कि लेखक किस तरह का होना चाहिए, उसमें क्या विषय वस्तु डालनी है, क्या नहीं डालनी है, इस तरह की सावधानियां हमें रखनी चाहिए। तो पहला पॉइंट है पुस्तक का लेखक।
तो लेखक जो है वो विद्वान होना चाहिए, योग्य होना चाहिए, अनुभवी होना चाहिए, विषय पर उसका पूर्ण अधिकार होना चाहिए ताकि वह उस पाठ्य पुस्तक को परिपूर्ण बना सके। उसको मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए, शिक्षा मनोविज्ञान का, ताकि वह बच्चों के मनोवैज्ञानिक स्तर को परख सके और उनके मानसिक और शारीरिक आयु के अनुसार पुस्तकों का निर्माण कर सके। पाठ्यवस्तु की जांच, पाठ्यवस्तु की जांच करके उनको हमें आगे भेजना चाहिए, जैसे कि व्यक्ति के जीवन से रिलेटेड क्रियाएं उसमें शामिल की गई हैं या नहीं की गई, ताकि बच्चे अपने जीवन से जोड़ करके उनको पढ़ें तो ज्ञानार्जन अच्छे से हो जाए। सरल होनी चाहिए पाठ्य पुस्तक जो है उसकी विषय वस्तु, एक ही बिंदु को बार बार रिपीट नहीं किया जाना चाहिए, यानी कि आवश्यकता से अधिक बल नहीं देना चाहिए किसी भी एक बिंदु पर, समान अनुपात में बांट करके विषय वस्तु को पढ़ा जाना चाहिए। विभिन्न रुचियों को सम्मिलित करना चाहिए ताकि पुस्तक को पढ़ते समय उसमें रुचि बनी रहे तो बच्चे उसको आसानी से पढ़ सकें। और पाठों एवं प्रकरणों का परस्पर संबंध न टूटे, ठीक है, इस तरह से विषय वस्तु को व्यवस्थित उसमें करना चाहिए कि एक दूसरे से एक दूसरी चीज़ें रिलेवेंट होनी चाहिए, जुड़ी हुई होनी चाहिए। यह नहीं है कि एक पार्ट में हम कहाँ की बात कर रहे हैं, दूसरे में कहाँ की कर रहे हैं। जैसे हिंदी की पुस्तक है तो उसमें जो पाठ है वो रिलेटेड होने चाहिए। जैसे कि हम ग्रामर की बात करते हैं तो पहले उसमें संज्ञा आएगी, फिर सर्वनाम आएगा। अगर हम Sanskrit में पढ़ते हैं तो हम सबसे पहले माहेश्वर सूत्र पढ़ते हैं, उसके बाद में हम वर्ण पढ़ते हैं। तो ये सारी चीज़ें एक रिलेवेंट क्रम होना चाहिए। कुछ और बिंदु है वो देख लीजिए। पाठ्यपुस्तक कितनी ही मूल्यवान क्यों न हो, व्यवस्थित नहीं है तो उसका कोई तात्पर्य नहीं निकलेगा, बच्चे उसको समझ नहीं पाएंगे। इसलिए सुव्यवस्थित होनी चाहिए, समझने में सरल होनी चाहिए, इकाइयों और सोपानों में उसका विभाजन किया हुआ होना चाहिए, जैसे first chapter, second chapter, third chapter या फर्स्ट पार्ट, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, इस तरह से। नैतिक चरित्र का विकास हो ऐसी विषय वस्तु पाठ्यपुस्तक में रखनी चाहिए। छात्रों की योग्यता मानसिक आयु के अनुसार उसका निर्धारण करना चाहिए। इस तरह से हम पाठ्यपुस्तक की जांच कर सकते हैं। अगला जो अपना टॉपिक है वो है विषय वस्तु। किस तरह की विषय वस्तु कौन से स्तर के बच्चे के लिए चाहिए, वो उसमें समुचित उपयोग हुई है या नहीं हुई है। यानी कि विषय वस्तु स्तर के अनुसार विभिन्न विषयों से संबंधित प्रकरणों के समुचित क्रम में होनी चाहिए। पाठों का क्रम जो है वो सरलात कठिनम प्रति, यानी कि सरल से कठिन की तरफ होना चाहिए। विषय वस्तु का अनुपात या मात्रा इतनी हो कि एक सत्र में वो पूरा हो जाए, यानी कि पूरा सत्र बीत जाए और आपका कोर्स ही पूरा नहीं हो, इतनी ज़्यादा भी विषय वस्तु उसमें नहीं होनी चाहिए। गद्य, पद्य, नाटक, कथा आदि का सही अनुपात में शिक्षण हो पाए, ये ध्यान रखना चाहिए। शुद्धता का ध्यान रखना चाहिए। पुस्तक की लेखन शैली का ध्यान रखना चाहिए कि कहाँ पर उदाहरण देना है, कहाँ पर चित्र देना है, कहाँ पर वर्णन करना है, ठीक है, किस भाव की चीज़ें कहाँ प्रिंट करनी है, इसको बोलते हैं लेखन शैली, इसका ध्यान रखना चाहिए। पुस्तक की भीतरी सजावट, पुस्तक के भीतर की सजावट कैसी है, ठीक है, जैसे उदाहरण चित्र वगैरह ये सारे उसमें आते हैं सजावट में। किस तरह का प्रिंट उसमें होना चाहिए, किस तरह का कागज़ का प्रयोग उसमें किया जाना चाहिए, ये सारी चीज़ें उसमें आती हैं। पुस्तक की छपाई, पुस्तक का मुद्रण छात्रों की आयु के अनुसार किया जाना चाहिए। जैसे छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए जो प्रिंट है उसमें फूल, पत्तियाँ, खिलौने, इस तरह की छपाई उसमें होनी चाहिए। सही प्रकार का कागज़ यूज करना चाहिए क्योंकि छोटे बच्चे जल्दी से उसको पुस्तक को विकृत कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख करके बच्चों के लिए हमें पाठ्य पुस्तकें निर्माण में जो सावधानियां रखनी चाहिए उन सभी पर हमने चर्चा की। तो प्यारे साथियों, इस तरह से अपना छोटा सा टॉपिक था पाठ्य पुस्तक नाम से शिक्षण विधियों का, उसको हमने इसमें पढ़ा। उम्मीद है ये आप ज़रूर समझ पाए होंगे। अगर आप ये समझ पाए हैं तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। यदि आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो निसंदेह आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपकी क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दिया जाएगा। और इसके आगे वाले जो टॉपिक बच गए हैं उसको बहुत ही जल्दी मैं कवर कर दूंगा। तो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।